मार्क्स पे अपनी मास्टरी करना चाहते हैं तो आपको Answer Writing practice पर मास्टरी करनी ही होगी। पर सवाल है, आंसर कैसे लिखे जाएं, आंसर लिखने की बेस्ट Practice क्या होती है, कैसे बेस्ट आंसर डिलीवर किया जाए, सोचा कैसे जाए, मल्टी डायमेंशनल थिंकिंग कैसे की जाए। कई बार ये सवाल आपको बहुत उलझाते हैं। मैं आपका गाइड OJAANK लेकर आ रहा हूं MAP mains answer practice programme, जहां हर दिन आकर मैं आपसे मेंस आंसर Practice के बारे में बात करूंगा, वो भी सिलेबस वाइज, यानी कॉन्सेप्ट बताने के साथ साथ आपको क्रिटिकल थिंकिंग भी सिखाऊंगा और साथ ही साथ सिखाऊंगा कि किसी क्वेश्चन पे एक मॉडल आंसर कैसा होना चाहिए। तो अगर आप भी जुड़ना चाहते हैं तो हमारे साथ जुड़ जाएं। OJAANK any time learning app download कर लें, वहां दिन में डेढ़ बजे या हमारे YouTube channel I S with OJAANK sir पर ये क्लासेस अवेलेबल रहेंगी। कितने प्राइस होनी चाहिए इसकी? आठ हजार, दस हजार या बारह हजार? नहीं, ये क्लासेस बिल्कुल निःशुल्क हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना, ये टोटली फ्री क्लासेस हैं मेरे द्वारा और मैं आपको स्टेप बाय स्टेप हर चीज सिखाऊंगा। तो अब देर किस बात की, जुड़ जाइए मैप प्रोग्राम के साथ, यानी मेंस आंसर Practice, और UPSC में अपनी सफलता को बिल्कुल सुनिश्चित कर लीजिए। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप लोग बिल्कुल स्वस्थ होंगे और मज़े में अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। और आज मेंस आंसर Practice में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेंस आंसर Practice में मैं आपका गाइड OJAANK आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और MAP प्रोग्राम यानी मेंस आंसर Practice प्रोग्राम आपकी लाइफ का एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोग्राम है और डेफिनेटली ये आपको एक नई ऊंचाई देगा। स्वागत है आप सभी का दोस्तों। क्या मेरी आवाज सुन पा रहे हैं? आप सभी कैसे हैं मुझे बताएं। How are you all? तो चलिए दोस्तों, हम लोग शुरुआत करते हैं अपनी क्लास की। So let's start. इससे पहले की जो Practice सेशन है, यानी इससे पहले जो क्लासेस हुई हैं डे फाइव, आज हमारा पांचवा दिन है आंसर Practice में और डेफिनेटली इससे आपको बहुत बेनिफिट होने जा रहा है। तो नो डाउट इसमें कोई जो है वो शंका नहीं है कि हम इससे बहुत इंप्रूव कर रहे हैं। इन क्लासेस के कुछ इंपॉर्टेंट पर्पज हैं। यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट है वो सिर्फ हम आंसर Practice ही नहीं सीख रहे हैं, साथ ही साथ हम सिलेबस के अकॉर्डिंग भी चल रहे हैं। और सिलेबस के अकॉर्डिंग चलने के साथ साथ जो सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट हमारा हो रहा है, वो ये हो रहा है कि हम किस तरीके से करंट अफेयर्स को भी अपडेट करते हैं और साथ ही साथ हम चीज़ों को सीखते भी हैं कि कैसे वो चीज़ें हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। राइट दोस्तों? सो लेट्स स्टार्ट, शुरू करते हैं हम लोग यहाँ पे क्लास अपनी। तो चलिए रेडी हैं पेन और पेपर के साथ आज के नए डिबेट के लिए। सबसे पहले मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि हाँ तैयार हैं, और इससे पहले कि आपने क्वेश्चन Practice कर लिए, और जो हमारा ओटीपी है ऐप वो सभी के पास है, ताकि हम सेशन को Practice करें। सिर्फ टीचर के बता देने से काम नहीं होगा जब तक आप आंसर की Practice करने की आदत नहीं डालेंगे, अपने टाइम टेबल में उसको हैबिचुअल नहीं करेंगे, तब तक चीजें नहीं होंगी। तो सबसे पहले मुझे सबका अफर्मेशन चाहिए, हाँ सर हम रेगुलर आंसर Practice कर रहे हैं, आप जो बता रहे हैं वो डिबेट हम लिख रहे हैं। कितने स्टूडेंट हैं जो लिख रहे हैं और जो केवल यहाँ सुनने के लिए आए हैं वो किसी भी जो है वो सुन के यहाँ से चले जाएँगे, कहीं और बैठ के सुनेंगे, उनका कुछ नहीं होने जा रहा है। अगर आप लोग मेहनत कर रहे हैं तो प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि सर हम रेगुलर आंसर Practice कर रहे हैं, और OJAANK टेस्ट Practice की ऐप पर जाकर टीचर असाइनमेंट में जाकर हम वहां आपके द्वारा दिए गए जो असाइनमेंट हैं, सभी टीचर के द्वारा दिए गए असाइनमेंट है, उस पर हम लगातार मेहनत कर रहे हैं। कितने लोगों ने देखा? अभी आज मैं चेक कर लूंगा कि कल से कुछ आंसर बढ़े कि नहीं बढ़े हैं। तो दो कैटेगरी तैयार होगी, एक ओजांकियंस की जो ब्रेव हैं, साहसी हैं, अपने टीचर पर विश्वास करते हैं और लगातार अपने टीचर के अकॉर्डिंग पढ़ाई करते हैं। एक फट्टुओं की श्रृंखला होगी, यानी वो जो है डर के मारे, अरे पता नहीं हम अभी आंसर क्यों लिखे हैं, अभी तो हम बच्चे हैं, अभी तो ममाज बॉय हैं, तो उनका तो खैर कुछ होने जाने वाला नहीं है। वो वैकेशन पर आए, मैंने बताया कि दो साल का आजकल एक चलन चला हुआ है IAS वैकेशन का हिसाब किताब, यानी कि वो IAS की तैयारी के नाम पे वैकेशन ले लेते हैं। राइट दोस्तों, तो चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं। तो अब देखिए, जैसे सुमन पूछ रही है कि आपका असाइनमेंट कहाँ होता है, OJAANK टेस्ट Practice पर होता है, कई बार जो है बातचीत हो चुकी है, राइट। चलिए बताइए मुझे। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं कि हम Practice कहाँ करेंगे। OJAANK टेस्ट Practice की ऐप के बारे में एक बार जान लेते हैं। आज हमारा बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है और हमारी क्लास में बहुत सी नई नई चीजें हैं। तो ये रहा हमारा OJAANK टेस्ट Practice का हिसाब किताब, और OJAANK टेस्ट Practice पे जो है वो ढेर सारे क्वेश्चन की सीरीज है, जहां पर मेंस आंसर Practice जो है एमएपी, वहाँ पर हमने एक पूरा सेक्शन बना दिया है जहाँ पर आपका जीएस पेपर वन, टू, थ्री, फोर और एसए, इससे जुड़ी हुई सारी जो है क्वेश्चन इस पे अपलोड होते हैं। क्वेश्चन हिंदी और इंग्लिश दोनों में होते हैं और आप यहाँ इस क्वेश्चन पर क्लिक करके जहाँ पे भी जो क्वेश्चन आपको करना है उस पर क्लिक करके आप यहाँ पर डायरेक्टली भी लिख सकते हैं या अपने मोबाइल से फोटो खींचकर अपलोड भी कर सकते हैं। जैसे ये हमारे स्टूडेंट हैं अमित, इन्होंने यहाँ पर अपने पेपर पे लिखा और मोबाइल से फोटो खींचकर अपलोड कर दिया है, राइट। ये बड़ा अच्छा लगा। तो इस क्वेश्चन को सिर्फ अभी एक ही बच्चे ने जो है वो क्या किया है, आ, जो है लिखा है। तो ये बताता है कि आप बहुत सीरियस नहीं है। आपको लगता है कि कुछ कहानियाँ पढ़कर या कुछ जो है वो चीजें पढ़कर हम बहुत अच्छा कर लेंगे। यकीन मानिए आपका सिलेक्शन नहीं होगा। आप ज्यादा देर तक परेशान मत होइए, ठीक है। जो लोग एक शेड्यूल फॉलो नहीं कर सकते, जो न्यूज़पेपर नहीं पढ़ते हैं और जो आंसर Practice नहीं करते हैं, उनका सिलेक्शन नहीं होगा। आज आप मेरे से लिखवा लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात, मैं रिटर्न देने को तैयार हूं, क्योंकि UPSC सिलेक्शन के कुछ फंडामेंटल होते हैं, वो उनको फॉलो करता ही करता है। तो जो टॉपर्स फॉलो कर रहे हैं वो आप करिए। श्रुति शर्मा Answer Writing को अपना कोर एलिमेंट बताती हैं, मतलब उनका कहना रहा है कि Answer Writing मेरी लाइफ का कोर पार्ट रहा है, मेरी तैयारी का कोर पार्ट रहा है और ये सबसे जरूरी है, Answer Writing एंड रिवीजन। तो मैंने आपको पहली क्लास में बताया था कि Answer Writing का जो सबसे बड़ा फायदा होता है वो रिवीजन को स्ट्रॉन्ग करना होता है। तो कितने लोग यहाँ जाकर क्वेश्चंस लिख रहे हैं। अब आप कहेंगे साहब क्वेश्चन कहाँ मिलेगा, सब कुछ है। यहाँ तक कि जब आप प्रैक्टिस क्विज में जाते हैं तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सभी एग्जाम के हिसाब से यहाँ पर आप डेली हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दे रहे हैं। आप धूम धड़ाके से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करिए, सब्जेक्टिव करिए, लिखने की कोशिश करिए। जो लोग ऐप में नहीं लिख पा रहे हैं वो अपने पेपर पे लिखे, देखिए इस बच्चे ने क्या किया है करके मोबाइल पे अपलोड कर दिया है। तो आपके पास ये ऐप होने चाहिए। लेकिन कई लोग डर के मारे जो हैं वो क्या कर रहे हैं, वो आंसर लिख ही नहीं रहे हैं। इसके बाद सारे टीचर्स के असाइनमेंट यहाँ पर पड़े हुए हैं। तो टीचर के असाइनमेंट में आप जाइए किसी भी, चाहे नलिन नितिन सर की क्लास हो, अमित सर की, पीवी सर की, मेरी एस के मिश्रा सर की क्लास, ऑप्शनल के असाइनमेंट, सारे टीचर के असाइनमेंट पड़े हुए हैं। और जाइए, मेरे असाइनमेंट है, जाइए और असाइनमेंट करना शुरू करिए। तो इससे वो टीचर क्या होगा, अपने असाइनमेंट को चेक भी करता है। जैसे यहाँ पर देखिए कि समिता मैम ने किस तरह से जो है वहाँ रिप्लाई किया है। साथ साथ अब नया सेगमेंट शुरू कर दिया ब्लॉग का, यानी जो हमारे करंट के जो ब्लॉग्स हैं, मेरे द्वारा लिखे गए ब्लॉग्स हैं, वहाँ पढ़ने के लिए कंटेंट भी मिलेगा। और जल्दी की सारा हम करंट अफेयर्स भी इस पर हम लेकर आ रहे हैं कि आप जो है करंट अफेयर्स भी यहाँ पढ़ना शुरू कर दें। तो ये सारी फैसिलिटी हमारी OJAANK टेस्ट Practice पे है। तो ये ऐप आपके पास होनी ही चाहिए एनी हाउ, और कोशिश करिए कि ज्यादा से ज्यादा Practice करिए, ठीक है। छोटे छोटे क्वेश्चन, बड़े बड़े क्वेश्चन, हर तरह के क्वेश्चन दिए हैं और ये मेरे द्वारा बनाया गया असाइनमेंट है, तो आप इसमें कोशिश करिए। अब जैसे यहाँ पर इस समय हम सोशल इशू कर रहे हैं, जीएस पेपर वन, और यहाँ समिता मैम की क्लास का असाइनमेंट है जो सोशल इश्यूज डील करती हैं। तो यहाँ पर आप देखिए कि कितने अच्छे अच्छे क्वेश्चन उन्होंने दे रखे हैं जो क्लास के अकॉर्डिंग है। और वो जो है, जैसे अभी आज का, कल ही हम लोगों ने वुमेन्स पढ़ा, आज भी हम जो है इसका एक दूसरा पार्ट करेंगे। तो यहाँ क्वेश्चन दिया हुआ है कि भारतीय अर्थव्यवस्था के सामने आने वाली चुनौतियों का वर्णन करें और समझाएँ कि महिलाओं की भूमिका इस अर्थव्यवस्था में कैसे योगदान दे सकती है। अब जो बात कहने जा रहा हूं, बड़ी इंपॉर्टेंट बात कहने जा रहा हूं। Describe the challenges faced by the Indian economy and explain how the role of women can contribute to this economy. कल ही हम लोग इस पे बात कर रहे थे कि महिलाओं की जीडीपी में भूमिका बढ़नी चाहिए। कल की क्लास और मेरी सारी क्लास कंटिन्यूएशन में अकॉर्डिंग टू द सिलेबस चल रही है, ठीक है। तो कितने लोगों ने इसका जो है जवाब दिया? इसमें जवाब दिया है आदित्य पटेल ने, प्लीज चेक माई आंसर, इन्होंने फ्लो चार्ट में लिखा है। दूसरा जवाब है हर्षित बर्नवाल ने, अच्छा लिखा है इन्होंने। तीसरा है निशु प्रिया, इरशद जहान, राइट, मोहित कनौजिया, एजे, इसके बाद सुरभि दुबे, निधि गिरी। केवल ये छह बच्चों ने इस सवाल का जवाब दिया है। कल कम से कम साढ़े पांच हजार बच्चों ने ये क्लास देखी थी सिर्फ यूट्यूब पे, और लगभग जो है तीन हजार बच्चों ने ऐप पे देखी थी, यानी आठ हजार बच्चों ने ये क्लास देखी है टोटल, और आठ हजार बच्चों में से सिर्फ छह बच्चों ने इस सवाल का जवाब दिया। ये बहुत ही ज्यादा शर्म की बात है। आठ हजार में छह का परसेंटेज आया है, आप अंदाजा लगाइए, ठीक है। तो इतने बच्चों में से इतना टाइम ही नहीं किसी के पास, बहुत बिजी हैं बेचारे, ठीक है। इससे ज्यादा तो आप व्हाट्सएप पे लिख लेते हो, बुरा मत मानना, लेकिन इससे ज्यादा जो यहां आंसर डेढ़ सौ वर्ड का, इससे ज्यादा वर्ड्स तुम बाबू सोना को सिर्फ खाना खाने के लिए पूछने में बर्बाद कर देते हो, उसका मूड ठीक करने में बर्बाद कर देते हो, उसने सुबह जो है क्या खाया क्या पहना ये पूछने में बर्बाद कर देते हो। बुरा मत मानना, इससे ज्यादा वर्ड्स आप व्हाट्सएप पे और इंस्टा पे और जो है वो फेसबुक पे बर्बाद कर देते हो। यहां डेढ़ सौ वर्ड मांग रहा है, हाँ या ना, अगर मेरी बात से इत्तेफाक है तो मुझे बताना, लेकिन ये डेढ़ सौ वर्ड तुम्हारी जिंदगी बना देगा और वो सब बिगाड़ देगा। तो तुम्हें खुद सोचना है कि तुम्हें क्या करना है। रेडी हो? तो जस्ट ये क्वेश्चन आज सभी लोग करिए, आज फिर मैं पढ़ाऊंगा इसके बारे में। तो ये क्वेश्चन मुझे कल जो है, अगर मैं इस प्रोग्राम को आगे कंटिन्यू करूं या ना करूं, ये बड़ा जरूरी होता है, ठीक है। मैं मान लो मेहनत किए जा रहा हूं, पूरा गला फाड़ देता हूं अपना, जो है वो मेहनत बड़ी से बड़ी अच्छी चीज लेकर आता हूं, लेकिन अगर आप पढ़ना ही नहीं चाहते तो मुझे लगेगा कि मैं शायद गैर सीरियस लोगों को पढ़ा रहा हूं। इस जो आप मेंस आंसर प्रैक्टिस की फीस चालीस हजार पचास हजार होती, मैं फ्री ऑफ कॉस्ट क्यों दे रहा हूं? मुझे यह है कि भाई ज्यादा से ज्यादा बच्चे इसमें बेनिफिटेड हों। प्री में हमने अच्छा किया, अब मेंस में भी हमारा अच्छा हो जाए। बट वो जो एक सेगमेंट है वो बहुत ही पुअर है, बहुत ही बुरा जो है इसमें हालत है। तो इस कंडीशन में भारत, अब यहां पर हम जो है देखना इसको शुरू करें कि हम कैसे कर सकते हैं, ठीक है।
ऐप को यूज करने का कोई चार्ज नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, ये सब कुछ फ्री है, ये बच्चे यहाँ पे दे रहे हैं। लेकिन अब सोचिए 8000 बच्चों को कल मैंने पढ़ाया और उसमें से 6 बच्चों ने आंसर लिखा, तो ये रेशियो आपको शर्म आना चाहिए कि ये रेशियो ठीक नहीं है। क्लियर है? चलिए अब एक सज्जन ज्ञान दे रहे हैं कि सर कंटिन्यू करिए। क्या फायदा कंटिन्यूएशन का, मैं तो पढ़ाता चला जाऊंगा, लेकिन मुझे कैसे पता चलेगा मेरा स्टूडेंट पढ़ाई कर रहा है, नहीं कर रहा है ना वो। तो अब आगे चलते हैं, आज बात करते हैं, लेट्स स्टार्ट। तो कल मैंने आपको बताया था ऑप्शनल मेला शुरू हो चुका है, देश में सबसे सस्ता ऑप्शनल का कोर्स, जिसमें पीएसआईआर 7999, ज्योग्राफी ऑप्शन 7999 और सोशियोलॉजी ऑप्शन 11999, ये तीनों ऑप्शनल है। और केवल जो है 12 अप्रैल से लेकर 16 अप्रैल तक ये ऑफर अवेलेबल है, इसका फीस बढ़ जाएगी। तो जो लोग ऑप्शनल नहीं ले चुके अभी पाए हैं तो वो यहां पर जुड़ सकते हैं। चलिए, एनसीईआरटी आंदोलन की क्लासेस शुरू हो गई हैं, आप इसके साथ भी जुड़ सकते हैं मात्र 999 में। जीएस फाउंडेशन की ओपन क्लासेस चल रही हैं, आज शाम को 4 बजे फिर है, आप इसके साथ भी जुड़िए। अब लेट्स स्टार्ट, हम लोग यहां से शुरू करते हैं अपना सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट में। तो यहां से शुरुआत करते हैं स्टूडेंट के मैसेज के साथ। कल जैसा कि मैंने आपको बताया, कुछ लोगों को लग रहा होगा ये केवल जो है वो मेंस आंसर प्रैक्टिस की क्लास है, खासतौर पर बिगिनर होगा, लेकिन मेरे पढ़ाने का तरीका जो स्टूडेंट मुझे जानते हैं, मैं बहुत कंटेम्प्रोरी पढ़ाता हूं, और कंटेम्प्रोरी इतना पढ़ाता हूं कि मेरे बारे में मेरे स्टूडेंट कहते हैं कि OJAANK SIR पढ़ाते पहले है, छपता बाद में। अब कहते हैं ना प्रत्यक्षम किम प्रमाणम, तो कल ही मैंने कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चीजें डिस्कस की और मेरे स्टूडेंट ने सुबह सुबह मुझे ये मैसेज भेजा, ये, अ, हमारे एक स्टूडेंट हैं कि सर प्रणाम, कल की map mains answer writing class में डायरेक्टली छपा है, नेहा नाम है इनका, GS one women empowerment, thank you so much sir. ठीक है, सुबह 8 बजे इनका मैसेज आया, सवा आठ बजे, कि सर ये आज के अखबार में सीधे सीधे। और देखा कल मैंने क्या आपको पढ़ाया था, कल मैंने आपको पढ़ाया था वुमेन एम्पावरमेंट के बारे में, गिग इकोनॉमी के बारे में डिस्कस किया था, और जो मैंने कल एक कॉन्सेप्ट दिया था वो बहुत गहरा कॉन्सेप्ट था। वो कॉन्सेप्ट था सबसे इंपॉर्टेंट तरीके से कैसे महिलाएं जो है वो किसी भी इकोनॉमी के लिए जो ये, अ, पुरुष और महिला ये दो कैटेगरी होती है, इसको मेजर करना आसान होता है। हर देश की अपनी परिस्थितियां होती, कोई जातिवादी समाज है, कोई नस्लवादी समाज है, कोई धार्मिक समाज है, लेकिन ये दो कैटेगरी सेम होती है। और गिग इकोनॉमी उनको क्या कर रही है, उनको काफी हेल्प कर रही है, भारत की परिस्थितियों के हिसाब से बहुत अच्छा है। आज अंदाजा उठा के किसने किसने आज का पेपर पढ़ा है, आपको आश्चर्य हुआ कि कल ही तो OJAANK SIR ने सुबह सुबह डिस्कस किया। ऐसा लगता है न्यूज़पेपर वाले भी क्लास ज्वाइन करके वो छाप देते हैं। श्रम बल में महिलाओं की बढ़ती हिस्सेदारी, और यहां पर लाइन जो यूज की है देखो, कि आज की डेट में पेटीएम, जोमैटो, रैपिडो जैसी कंपनी अपने कार्यबल में विविधता लाने के लिए महिलाओं के लिए सबसे अधिक पदों का विज्ञापन करने वाली कंपनियां रही हैं। यानी ये क्या है, गिग इकोनॉमी है, गिग इकोनॉमी है, इसके साथ बढ़ रही है। साथ ही साथ गैर पारंपरिक क्षेत्र जो कल हम लोग डिस्कस कर रहे थे, वहां महिलाओं की हिस्सेदारी बढ़ रही है, उनके पास ऑप्शन ज्यादा आ रहे हैं अब, और वो अपने हिसाब से चीजें कर रही हैं। कोई अब तो कैब ड्राइवर भी बन रहा है, तमाम तरह की चीजें जो, जो कभी माना जाता है केवल पुरुष कर सकते हैं, वो महिलाएं भी अब करने लगी हैं। और इससे क्या हुआ है, यहां पे देखिए कह रहा है कि पहले 34% महिलाओं की भागीदारी थी जो कुल, अ, संख्या थी, अब बढ़कर महिलाओं की संख्याओं में 60% जो लेबर फोर्स है उसमें बढ़ोतरी हुई है। तो ये क्या हुआ, करंट अफेयर्स में। अब आप जब ये न्यूज पढ़ रहे होंगे, आज कितने लोगों ने पढ़ा, तो वहां पर अब तुम्हें लग रहा होगा अरे यार OJAANK SIR ने तो कल इस बारे में बहुत अच्छी खासी डिस्कशन कर दी है, तो न्यूज़पेपर तुम्हें बहुत आसान लगने लगा होगा। दूसरा, जिससे पहले तीसरी क्लास डिस्कस की थी और जो दूसरी क्लास थी, मैंने कहा था किसी भी राष्ट्र को समझने के लिए अपने देश को समझना बड़ा जरूरी। जब तक तुम बी से ए पर नहीं आओगे, अब बी टू ए अब बच्चों में कॉमन हो गया है, सब लगातार मुझे बच्चे भेज रहे हैं। अब ये स्टूडेंट हैं, सर मैं सादर प्रणाम करता हूं कि आप जिस दिन से उत्तर लेखन कक्षा प्रारंभ किया है तब से हमारी सोच में न्यूज़पेपर पढ़ने में किसी टॉपिक पर बहुआयामी सोचने में बहुत मदद मिली है। इस तरह हमारी शिक्षा नीति में रोजाना बदलाव किए जा रहे हैं, वो हमें द-, संकेत दे रहे हैं कि भारत बी टू ए स्थिति पर आ रहा है। तो अब क्या हुआ, तुम कोड यूज कर रहे हो बी टू ए, तो मेरी क्लास में सबको समझ में आ चुका है बी टू ए क्या है, यानी ग्लोबलाइजेशन का हम फायदा कैसे उठा सकते हैं। ग्लोबलाइजेशन से अब तक हमारा शोषण हुआ, वो हमें अपनी संस्कृति, अपना सामान, अपनी इकोनॉमी, सब कुछ हमें भेजते रहे, अपने हथियार, अपनी मुद्रा। लेकिन अगर हमने, हम भारतीयों ने अपने ऊपर गर्व करके अपनी पोजीशन खाली चेंज कर दी, यकीन मानिए ग्लोबलाइजेशन का सारा फायदा हमें मिल जाएगा। हमारा सामान बिकेगा, हमारी ब्रांड बिकेगी, हमारी तूती बोलेगी, हम पूरी दुनिया में करें। और लगातार यही हमारी बात चल रही है। अब देखिए क्या है यहां पे, बच्चे ने मुझे भेजा है, सुबह नौ बज के दस मिनट पे आया कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के नए एनसीएफ में भारतीय ज्ञान परंपरा के कई आयाम शामिल किए जाएंगे। ये बता रहा है पहली बात कि जो हम पढ़ रहे हैं बहुत ही कंटेम्प्रोरी है। तो भारतीय ज्ञान परंपराएं जो हमारी थी, हमें लगता था one who is western that is modern, हर चीज जो पश्चिमी है वही आधुनिक है, लेकिन अब हमें अपनी संस्कृति पे गर्व होने लगा है। याद होगा मैंने कहा था कि प्रधानमंत्री ने कहा कि शायद 2014 के बाद हमारा पुनर्जागरण हुआ है कि हम भारतीय परंपरी-, परंपराओं को न सिर्फ समझने लगे हैं, हम उस पर गर्व भी करने लगे हैं, राइट। तो ये भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट हिस्सा हमारा हो गया। तो अब वो चीज बता रही है कि भारत को भारत के नजरिए से समझने की बहुत आवश्यकता है। तो चलिए आज हम डिस्कस करते हैं अगला सेगमेंट।
आज हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो दो टॉपिक से मिलकर बना हुआ है। सोशल इश्यूज में, यानी कि जो है इंडियन सोसाइटी में जो जीएस पेपर वन है, उसमें दो टॉपिक बड़े इंपॉर्टेंट हैं। मैंने आपसे कहा था कल कि जो हमारा तीसरा टॉपिक है, यानी महिलाओं से संबंधित मुद्दा, वो UPSC का एक परमानेंट पार्ट, जैसे शादी में फूफा होना जरूरी है, वैसे महिलाओं से संबंधित मुद्दा बहुत जरूरी होता है। लेकिन दूसरा एक मुद्दा पिछले कुछ समय से बहुत चर्चा में, और मेरी बात याद रखना जो नए बच्चे मेरे साथ जुड़े हैं, जो चर्चा में है वो पर्चा में है, यानी one who is in news वो एग्जाम में आएगा, ठीक है। तो बहुत ध्यान से पढ़ना है। तो जो चर्चा में है वो पर्चा में है, लिख लो इसको आज से। तो अब क्या करना है, यहां एक और मुद्दा है, वो है जनसंख्या, ठीक है, पॉपुलेशन। आपको पता है कि भारत ओवर पॉपुलेटेड कंट्री है और जनसंख्या एक ऐसा मुद्दा है जो सब कुछ खा जा रहा है। लेकिन अब यहां पर जो UPSC ने क्वेश्चन पूछा है जीएस पेपर वन में, वो बड़ा डीप क्वेश्चन पूछा है, इस पर मुझे आपसे आयाम चाहिए। क्वेश्चन पूछा है कि महिला सशक्तिकरण, हमने पहले बात की वाई महिला, कितने लोग मुझे जवाब देंगे? कल मैंने सिखाया था कि UPSC बार-बार महिला की बात क्यों कर रहा है, यस या नो बताइए। फिर सशक्तिकरण किसे कहते हैं, कल मैंने आपको यह भी बताया था, एम्पावरमेंट, नॉट पावरमेंट, एम्पावरमेंट, यानी उसका जागरूक होना जरूरी है, ठीक है। और तीसरा, जनसंख्या समृद्धि को नियंत्रित करने की कुंजी है, की है, क्या मान रहा है, की है, ये कोर है। Empowering women is the key to control population growth, discuss. ये UPSC मेंस का क्वेश्चन है और बहुत प्यारा क्वेश्चन है। तो दो टॉपिक को इसने जोड़ा है, कौन कौन सा टॉपिक उसने जोड़ा है, women empowerment and population and related issues. ये दोनों हमारे इंडियन सोसाइटी का पार्ट है, सिलेबस का पार्ट है। तो दोनों को जोड़कर एक बहुत अच्छा क्वेश्चन बना दिया। अब मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूं, मेरे जो भी स्टूडेंट आज पांचवी क्लास तक पहुंचे हैं, वो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कैसे करेंगे? ये UPSC का क्वेश्चन है, आ चुका है। इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कैसे करेंगे, क्या सोच लेकर आएंगे और ये क्वेश्चन क्या कहना चाहता है? इसकी जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो कह रहा है कुंजी, दूसरा जनसंख्या समृद्धि, यानी जनसंख्या को जो बढ़ रही है उसको नियंत्रित करने, कंट्रोल करने का, वो कुंजी किसके पास है? वुमेन एम्पावरमेंट। वुमेन नहीं कह रहा है, वुमेन एम्पावरमेंट कह रहा है। दोनों में अंतर है। महिला जनसंख्या समृद्धि को नियंत्रित करने की कुंजी हो सकती है, ये एक अलग क्वेश्चन हुआ, बड़े ध्यान से समझना। Women can be the key to control the population growth, एक अलग बात हो गई। दूसरा कह रहा है, ये वुमेन को टारगेट नहीं कर रहा है, कह रहा है महिला सशक्तिकरण, इट्स पूरी कम्युनिटी के बारे में बात कर रहा है, पूरे समुदाय के बारे में बात कर रहा है। बड़े गहरे शब्द है इसमें कि वुमेन एम्पावरमेंट जनसंख्या वृद्धि को नियंत्रित करने की कुंजी है। मेरे कितने स्टूडेंट हैं जो इसके बारे में बात कर सकते हैं? फिर एक किसी ने ज्ञान बघारा है कि एजुकेशन, एजुकेटेड वुमेन, एजुकेटेड, कल हम लोग इस पे बारे में बात कर रहे थे। हम्म, एजुकेटेड वुमेन रहेगी तो वो फैमिली प्लानिंग कर लेगी, बहुत से घर में महिलाएं हैं, पढ़ी लिखी हैं, कोई काम नहीं कर रही हैं। कल ही हम लोग इस हवा हवाई बातें मत किया करो, लेकिन फैसले पति ले रहा है और पति उसको बच्चा पैदा करने की मशीन मानता है, और क्योंकि उसका जितना भी पोषण है, महिला कह रहा है मैं कमा के ला रहा हूं, चाहे दस बच्चे होंगे मैं पालूंगा। तुम तुम एजुकेटेड हो, एजुकेशन का क्या मतलब हो जाता है? बीए हो, एमए हो, बीएड हो, लेकिन बच्चा पैदा करने का जो है वो सास ससुर तय कर रहे हैं, पति तय कर रहा है, उस औरत से थोड़े ना पूछा जा रहा है। आप में से मुझे बताइए किसके घरों के आसपास किसी घर में चार लड़कियां हैं और लड़के की चाहत में पांचवें बच्चे की तैयारी चल रही है, छठे बच्चे की तैयारी चल रही है? क्या आपने नहीं देखा सुना? या एडवर्टीजमेंट बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नहीं कभी देखा है? किस दुनिया में जी रहे हो? IAS की तैयारी किताबों से नहीं होती है, IAS की तैयारी खुले दिमाग और खुली आंखों से होती है। जो स्टूडेंट अपने समाज को नहीं पढ़ सकता वो कोई किताब नहीं पढ़ सकता। लिख लो इसको, लिख लो ये कोट वाक्य, जो स्टूडेंट अपने समाज को नहीं पढ़ सकता, अपने सराउंडिंग को नहीं पढ़ सकता, वो किसी किताब को भी नहीं पढ़ सकता। ये गारंटीड है, क्योंकि UPSC का क्वेश्चन प्रैक्टिकल आता है, कोई बहुत ज्यादा इसके लिए नॉलेज लेने की जरूरत नहीं है। तुम में से कितने लोग मुझे कमेंट करके बताओ, कितने लोगों ने देखा होगा कि केवल लड़कियां हैं, वंश का नाम कैसे चलेगा, पिता की चिता को अग्नि कौन देगा, इसके लिए लाइन लगा दी जाती है। और इसका धर्म से कोई संबंध नहीं है, सभी धर्मों में है। ये सामाजिक इनपुट है। किसने किसने देखा है? तो क्या उस महिला के पास चॉइस है? सही सोच समझ। ये क्लास सिर्फ आपको क्वेश्चन रटाने का नाम नहीं है, ये क्लास आपकी सोच डेवलप करने का नाम है। OJAANK IAS एकेडमी में सोच ही डेवलप की जाती है, इसीलिए हम गैर पारंपरिक तरीकों की तरफ बढ़ते हैं। हम्म, तो मुझे बताओ सशक्तिकरण शब्द का मतलब क्या है? अब जो बात कहने जा रहा हूं UPSC का सबसे फेवरेट क्वेश्चन है, कई बार आया हुआ है। ये जो सशक्तिकरण है, ध्यान से शब्दों को समझो। आपने कहा, फॉर एग्जाम्पल मैंने लिया कि लड़की को पढ़ा दो, लड़की को पढ़ा दो, पढ़ा दिया, तो क्या हुआ? लड़की पढ़ गई। बोला अब इसकी शादी कर दो, क्योंकि लड़के वालों की डिमांड है कि लड़की कम से कम ग्रेजुएट होनी चाहिए। आपके घर में जब शादी का रिश्ता आया होगा तो आजकल लोग दिखाने के लिए एक लड़की अनपढ़ नहीं है, लड़की ग्रेजुएट होनी चाहिए। भैया चाहे वो बीए हो, बीएड हो, कोई मतलब नहीं। हाँ या ना, अगर मैं सही हूं तो मुझे बताते जाना, ये हमारे आसपास होता है। लड़की बीए होनी चाहिए, लड़की एमए होनी चाहिए, चाहे वो भले चाहे वो ग्रह विज्ञान से पढ़ ले, होम साइंस बोलते हैं, यस या नो। अब लड़की की शादी हो गई, शादी के बाद बोला पति ने कि भाई तुम्हारा काम है बच्चे संभालो, घर संभालो, माता पिता की सेवा करो, तुम क्यों कमाओगी? मैं कमा रहा हूं ना, अच्छा कमा रहा हूं, बाप दादाओं का दिया हुआ काफी हमारे पास जमीन है, फलानी जगह से किराया आता है, बीस दुकानें वहां पे पड़ी हुई हैं, खेती आती है, तुम बच्चे पालो, घर भरा होना चाहिए। अब लड़कियां पैदा हुई, ठीक है, तो हमारा समाज पैट्रियार्कल समाज है फॉर एग्जाम्पल। अब एक दो तीन, सास बोली वंश कैसे चलेगा, तो क्या हुआ, बच्चा पैदा करने की मशीन बनती चली जा रही है। तो क्या उसके शिक्षित हो जाने से, होना जरूरी है, क्या उसके निर्णय लेने की क्षमता आ गई? सशक्तिकरण शब्द का मतलब समझो, सशक्तिकरण यानी एम्पावरमेंट जो होता है, एम्पावरमेंट बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, समाज विज्ञान की किताबों में भी नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा जो कॉन्सेप्ट यहां बता दे रहा हूं। Empowerment is all about the power to take decisions, the power to take decisions, निर्णय लेने की क्षमता, निर्णय लेने की क्षमता, the power to take decision. बड़ा गहरा कॉन्सेप्ट है, लिख लेना, आंसर में डाल देना मेंस में, एग्जामिनर भी ना कहेगा हाँ लड़का पढ़ कर आया, सोच कर आया है, खुश हो जाएगा। जो जो बातें मैं यहां तुम्हें बता रहा हूं किताबों में तुम्हें जल्दी नहीं मिलने वाली। तो निर्णय लेने की क्षमता, ठीक है। अब निर्णय लेने की क्षमता कैसे होगी? ये क्यों बच्चे पैदा कर रही है पढ़ी लिखी होने के बाद? इसको पता है मेरा शरीर खराब हो जाएगा, सब कुछ है, because she doesn't have any power. उसको पता है कि मुझे अपना और अपने बच्चों का पेट पालने के लिए इस व्यक्ति पर डिपेंडेंट होना पड़ेगा, ठीक है, पड़ेगा। निर्णय लेने की क्षमता आती है किसी भी चीज में। हम तीन तरह से समावेशन करते हैं। हमारा मकसद क्या है? समावेशन, इंक्लूजन। समावेशन यानी इंक्लूजन। बड़े ध्यान से सुनना। तो इंक्लूजन, हमने जब संविधान बनाया तो हम सबको साथ लेके चलने की बात करते हैं, ठीक है। हम, हम डीपीएसपी में कहते हैं कि हम लोक कल्याणकारी राज्य बनेंगे। हमारा समावेशन करना है, वो जो बाहर रह गए, चाहे वो जाति प्रथा की वजह से, लिंग, लैंगिक भेदभाव की वजह से, किसी भी क्षेत्रवाद की वजह से, उनको वापस लेकर आना, उनको सबको साथ लेकर चलना। तो जो सब, हम सबके विकास की, सबके साथ की बात करते हैं, वो यहीं से आता है, समावेशन। तो जो सामाजिक समावेशन होता है वो हमारा मकसद है, लक्ष्य है कि भाई कोई जातिगत भेदभाव ना हो, सामाजिक समावेशन यानी कि सोशल इंक्लूजन। सोशल इंक्लूजन हमारा मकसद है, हमारा, हमारे संविधान का प्राण है, समानता लेकर आना, समता लेकर आना। लेकिन ये सामाजिक समावेशन मिलेगा कैसे? क्या इस लड़की को, इसको निर्णय लेने की क्षमता मिल गई? तुम बताओ, तुम्हारे घर में होगा, तुम्हारे दीदी भैया को, दीदी वीदी ऐसी होंगी जिनको तुम जानते होंगे जो पढ़ी लिखी थी, जो आगे तैयारी करना चाहती थी, लेकिन तुमने देखा होगा जबरदस्ती शादी कर दी गई। और शादी के बाद पिता ने क्या बोला, भाई पति पढ़ाएगा तो पढ़ लेना, परीक्षा दिलाएगा तो दे देना। और पति कह रहा है कि भाई हमारे यहां परिवार में कोई बाहर नहीं। अगर मैं सही हूं तो मुझे कमेंट करके बताओ, यस तो लिखी दो कम से कम कि हाँ सर ऐसा हुआ है।
ठीक है, अब तुम एक आईएएस ऑफिसर, तुम्हारे लिए भी जरूरी है, तुम चाहते हो कि लड़की को निर्णय लेने की क्षमता, अपने दम पर निर्णय ले कि मुझे क्या करना है क्या नहीं करना है। लेकिन सामाजिक समावेशन को प्राप्त करने के लिए तुम्हें जो दूसरी सबसे बड़ी जरूरत होती है उसको बोलते हैं वित्तीय समावेशन। वित्तीय समावेशन जितना पढ़ाया सब इसी के अंदर आ जाएगा, यानी financial inclusion, this is known as FIs, financial inclusion. बिना इसके कैसे काम चलेगा? वो अपने पति की मार भी सह रही है, गालियां भी सह रही है, बच्चे भी पैदा करी, क्यों? Because she doesn't have any financial inclusion. उसके पास कोई वित्तीय समावेशन नहीं, क्योंकि निर्णय लेने के लिए जो सबसे बड़ी चीज जरूरत होती है वो फाइनेंस होती है। निर्णय लेने के लिए मुझे फाइनेंस चाहिए होता है। जब तुम्हारे पास ये आ जाता है ना, तो तुम सोशल एक्सेप्टेंस के लिए ज्यादा वेट नहीं करते हो। कोई मान लो हमारे यहां जाति प्रथाओं में कोई ऐसा व्यक्ति है जिसको प्रताड़ना झेलनी पड़ी, कल को इसी में से कोई आईएएस बन गया ना, पावर पैसा आ गया, अब जरा तुम बोल के दिखाओ। पहले था कि तुम गांव में चल नहीं सकते, वो बड़े वाले साहब के सामने तुम सर उठा के बात नहीं कर सकते, अब वो तुम्हारे सामने नहीं कर पाएंगे। साथ में चलते हैं, मान लो आईपीएस वाईपीएस बन गए, ठीक है, और कल जो ऐसे मुंह ताव दे के हमारे सामने कैसे खड़ा हो रहा है, फलाना है। अब जब तुम्हारे सामने से उठा के बात करेंगे, पीछे से एसएचओ ऐसा ही बैठा, हमारे पट्ट से दो मारेगा, नीचे कर आवाज नीचे, साहब के सामने ऐसे बात कर रहा है, ठीक है, तुम साहब हो गए, तुम्हारी पद प्रतिष्ठा तुम्हारे निर्णय लेने की क्षमता को मजबूत कर देती है। तो जब तक उसको वित्तीय समावेशन नहीं दोगे तब तक काम नहीं। अब भारतीय समाज बहुत कॉम्प्लेक्स है, कल मैंने बताया था इससे पहले क्लास में कि समाज एक लेयर नहीं है, तो इसके लिए तुम्हें तीसरी चीज की जरूरत पड़ेगी जिसके बारे में बात बात हो रही है। और वित्तीय समावेशन पाने के लिए तुम्हें डिजिटल समावेशन करना पड़ेगा। एक नया चीज बता रहा हूं, डिजिटल समावेशन। ये जो गिग इकोनॉमी थी वो क्या था? अमेजन क्या कह रहा है? ऑनलाइन बोले वर्क फ्रॉम होम करिए, ऑनलाइन करिए, हमारे लिए कॉपी राइटिंग करिए। तो महिला कह रही है कि भाई मुझे वित्त चाहिए, लेकिन मेरा परिवार मुझे घर कह रहा है घर के अंदर रह के जो करना करो, पूरा फुल टाइम है, ठीक है, कभी छाछ भी कभी दही थी, यानी सास भी कभी बहू थी, ये सीरियल देखो। तो बोला नहीं सीरियल देखना, मुझे अपना काम करना है। तो ऑनलाइन काम कर रहे हैं, डिजिटल काम कर रहे हैं, फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन, बैंक नहीं निकल सकते थे, लेकिन अब बैंक मेरे मोबाइल में है, मेरा जो जनधन में खाता खुला हुआ है, मेरे पास आधार नंबर है, मेरी अपनी यूनिक आइडेंटिटी है, मैं यूपीआई से ट्रांजेक्शन कर सकती हूं, मेरा सैलरी डायरेक्टली आ रहा है, मुझे कोई बैंक जाने की जरूरत नहीं, मैं डिजिटल काम कर रही हूं, कोई भी चीज हुआ फोन किया, पार्सल घर से डिलीवर हो गया, मैं सिलाई ही कर रही हूं।
आराम से जो है वो ऑनलाइन बुक किया, पार्सल चला गया। आप नहीं जानते कि कुरियर वाले घर आकर जो है पैकिंग करके लेके जाते हैं, बिल्कुल होता है। आज की डेट में हर चीज जो है वो आपके घर से उठाई जा रही है और दी जा रही है। सो, इसने क्या किया, डिजिटल समावेशन, यानी जो महिलाएँ डिजिटली, मान लो कोई महिला है, मधुबनी पेंटिंग बहुत फेमस होती है, तो पहले था कि भैया बीच में कोई सरकारी अधिकारी होगा बेचेंगे, अरे महिला ने पेंटिंग बनाई, खटाक से अपने इंस्टाग्राम बनाया, पेज अपलोड किया, फॉलोअर बढ़ गए, रातों रात पेंटिंग वायरल हो गई, ऑर्डर्स आ रहे हैं, यूपीआई नंबर दिया, क्यूआर कोड दिया, पैसा बैंक के अंदर ट्रांसफर, डिलीवरी घर पर, हाँ या ना। और उसको बीच में बहुत बड़ी सप्लाई चेन की जरूरत नहीं है। तो उससे पास क्या आ जाएगा, उसके पास आ जाएगा वित्तीय समावेशन। अब समाज को देखो क्या कह रहा है। तो ये है तुम्हारा वर्ड महिला सशक्तिकरण। इट इज ऑल, तुम लग रहा होगा कि वो जिम में ले जाके महिला से कहेंगे हाँ चलो डोले शोले बनाओ, ये सशक्तिकरण कर देंगे, या उसको पॉलिटिकल पावर दे देंगे। क्या फायदा उस पावर का जब उसको एक्सरसाइज ही नहीं कर पाएगी। एग्जाम्पल देता हूं तुम्हें, छोटा सा एग्जाम्पल दूं। हमारे यहां कई सीटें महिलाओं के लिए आर्टिकल 243 डी में प्रधान के लिए, प्रधान पद के लिए महिलाओं के लिए आरक्षित। वो पंचायत आप लोगों ने वेब सीरीज देखी होगी, पंचायत वेब सीरीज देखी ना, फर्स्ट पार्ट, वो भारत की सच्ची कहानी है। अब वो महिला घूंघट में है, अब सीट हो गई आरक्षित, पावर दे दिया। संविधान क्या देता है? पावर देता है, इंपावरमेंट नहीं दे रहा है, पावर दे रहा है कि सीट अब पुरुष नहीं लड़ सकता, महिला ही लड़ेगी। अब उनके प्रधान पति एक पोस्ट हो गया, प्रधान पति। अब महिला घूंघट में है, घर के अंदर है, इलेक्शन जीत गई है, उसके नाम से शासन कौन चला रहा है? उसका पति चला रहा है, वही काम हो रहा है। तो एक्चुअल जो चेंज होता है वो पावर से नहीं होता, इंपावर से होता है। तो पंचायत अगर तुमने देखी होगी, that is the best example for women empowerment. तो अचानक से इंपावर मतलब होता है मेरे अंदर की शक्ति जाग गई, जैसे हनुमान जी की शक्ति जाग गई तो वो सात समुद्र लांग गए, कई योजन समुद्र लांग गए। तो उसमें जब शक्ति जागृत होती, जब आपने पंचायत सीरियल देखा होगा तो उसमें उस महिला को लगता है कि हम भी तो यार पावरफुल हैं, ये पुरुष ही राष्ट्रगान क्यों, ये झंडा यही क्यों फहरा सकता, हम भी तो फहराएं, प्रधान तो हम हैं, हम क्यों नहीं नेतृत्व करें। तो जब अपने अस्तित्व की जब जागरूकता आती है, जब अपने जो सेल्फ बीइंग का रियलाइजेशन होता है, तो इंपावरमेंट होती है। तो ये जो concept is not giving how much power you are giving in the help of constitution. तुम सीटें आरक्षित कर दो तो उसके नाम पर सत्ता कोई और चला रहा है, प्रधानपति का पोस्ट होगा, पोस्टर देखो कैसे होते थे, छोटा सा उनकी फोटो जिसको लड़ रहा है, और बड़े से पत्नी श्री मुन्नी लाल, और मुन्नी लाल बंदूक टांगे मूछों ताव दिए, प्रधान जो है इतना बड़ा फोटो, प्रधान पति, एक नया का पोस्ट आ गया। संविधान वाले खुद ही सोच रहे होंगे अरे यार ये तो पोस्ट हम निकाले ही नहीं थे।
So because that's not empowerment. वो महिला मान के चली, मेंटली वो अपने फ्रेम के अंदर है, वो मेंटली उसको फ्रीज कर दिया गया कि मेरा घर ये चार दीवारी के अंदर है, मेरी दुनिया है चार दीवारी, उसके बाहर मेरी दुनिया नहीं, मैं सुरक्षित नहीं हूं, मेरा पति ही जो है उस परमेश्वर वही सब कुछ देखेगा। सो ये क्या हुआ, सशक्त नहीं हुई है। उसके पास शक्ति दे दी गई है, सशक्त नहीं हुई। सशक्त तब होगी जब उसको अपनी पावर को रियलाइजेशन हो। और इसका सबसे बड़ा तरीका होता है फाइनेंशियल इंक्लूजन। समझे? अब फाइनेंशियल इंक्लूजन जब हो जाएगा, यानी पति भी बीस हजार रुपए कमा रहा है, पत्नी भी बीस हजार रुपए कमा रही है। अब जरा गेम देखो, ये क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? चाइल्ड बेयरिंग कैपेसिटी किसके पास है? जननी के पास है, आ, महिला के पास है, इसीलिए उसको देवी तुल्य कहा जाता है, जीवन देने का अधिकार है, मां है वो। तो चाइल्ड बेयरिंग कैपेसिटी में वर्कफोर्स से बाहर हो जाए। कल मैंने क्या समझा था, जीडीपी के लिए सब कुछ क्या है, श्रम बल है, जी, वर्कफोर्स। तो जितने समय चाइल्ड बेयरिंग होगी, यानी कि जो प्रेगनेंसी टाइम होगा, वो वर्कफोर्स से बाहर हो जाएगी। तो इस परिवार की इनकम क्या हो गई, डाउन हो जाएगी। अगर वो दो बार प्रेगनेंसी डील करती है तो वो क्या होगा, दो बार वर्कफोर्स से बाहर हो जाएगी। लंबे समय तक बच्चों की देखभाल करना, चाइल्ड बेयरिंग करना, हेल्थ पे भी जो है निगेटिव इंपैक्ट आएगा। तो जब उसके पास फाइनेंशियल इंक्लूजन आ जाएगा, she has power to take decision. और ये मैंने देखा है बड़े करीब से, ठीक है। लोग धर्मों के ऊपर बात करते हैं, तमाम चीजों बात करते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। मैं मुस्लिम परिवारों को भी जानता हूं, अल्पसंख्यक परिवारों जहां महिला कमाती है, वो कहती है भैया एक या दो बच्चे बस, एक या दो बच्चे। ये बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट है, क्योंकि कुंजी शब्द का मतलब है टीएफआर, टोटल फर्टिलिटी रेशियो, और भारत की जनसंख्या को स्थिर करने के लिए 2.1 हमारा लक्ष्य है। और जहां पर महिलाएं शिक्षित हैं, सशक्त हैं, काम में बिजी हैं, वो महिलाएं टीएफआर को आसानी से मेंटेन कर ले जा रही हैं। और जहां महिला के पास फाइनेंशियल इंक्लूजन यानी वित्तीय समावेशन नहीं है, वहां पर वो कभी भी टीएफआर मेंटेन यानी टोटल फर्टिलिटी रेशियो, महिला अपने प्रजनन काल में कितने बच्चों को जन्म दे रही है। तो भारत के, ये क्वेश्चन आया हुआ है प्रीलिम्स में, भारत के जनसंख्या नियंत्रण में जो टीएफआर होना चाहिए, जो टोटल फर्टिलिटी रेशियो होना चाहिए, वो 2.1 होना चाहिए, तभी भारत की जनसंख्या स्थिर रह पाएगी। ठीक है, क्लियर हुआ, बात समझ में आई? सो ये, ये जो सशक्तिकरण शब्द है, हम लोग बड़े हल्के में ले लेते हैं। आज क्लियर हुआ, सशक्तिकरण का मतलब होता है निर्णय लेने की क्षमता, और निर्णय लेने की क्षमता में स्व जागरूक होना जरूरी है।
जब उनके पति मुन्नी लाल जो हैं वही निर्णय लेंगे तो वो सशक्तिकरण नहीं है। तो संविधान ने 243 डी में पावर तो दे दी कि महिला के लिए सीट आरक्षित है, लेकिन मजा तो कोई और ही उठा रहा है उसका, तो वो महिला जो है वो प्रधान नहीं है, प्रधान पति कोई अलग है। क्लियर है? टीएफआर मतलब टोटल फर्टिलिटी रेशियो, कुल प्रजनन दर, समझे बाबू? तो अब क्या होगा, जब महिला भी वित्तीय निर्णय लेना शुरू कर देगी और उसको लगेगा उसको लेबर फोर्स में बने रहना है, जीडीपी में कंट्रीब्यूशन करते रहना है, तो परिवार का आकार अपने आप छोटा हो जाएगा। और इसका मतलब क्या होता जानते हो? एक वर्ड मैंने क्लास में पढ़ाते समय बताया था, कई बच्चों को सुना होगा, और वो ये बताया था कि economy is the best contraceptive, परिवार नियोजन के लिए सबसे बढ़िया जो उपाय है वो अर्थव्यवस्था है। जैसे हमारे कई बच्चे हैं तैयारी करते हैं फॉर एग्जाम्पल, तो 30-32 साल की एज तक वो आईएएस की तैयारी करते हैं, यानी 32 साल तक वो माता पिता नहीं बनते हैं। तो नतीजा क्या होगा, विवाह की आयु बढ़ गई या परिवार के आकार बढ़ाने की आयु बढ़ गई, क्योंकि वित्तीय रूप से वो स्टैब्लिश होना चाहते हैं, तो ऑटोमेटिकली क्या हो गया, प्रजनन दर कम होती चली जाती है। क्लियर है? तो आंसर क्या लिखोगे? चलो जल्दी से इसका फ्लो चार्ट बनाओ, कितने पॉइंट्स लिख लोगे? तो आंसर दिखाऊं, जल्दी बताओ, मजा आ रहा है? कितने पॉइंट लिख लोगे जल्दी बताओ मुझे। Write down the critical thinking. चलिए क्रिटिकल थिंकिंग शुरू करते हैं, सीटी, और बताइए मुझे इस पर आप क्या-क्या पॉइंट लिख सकते हैं मुझे। चलिए जल्दी, कम ऑन, बहुत अपने दिमाग को बचा के रखे कहीं खर्च ना हो जाए। चलिए समझ में आया? जल्दी मुझे बताइए, सब लोग कमेंट करके बताइए, नंबर वन पे क्या पॉइंट हो रहा है, नंबर टू पे, नंबर थ्री पे, नंबर फोर, नंबर फाइव और नंबर सिक्स। कितने पॉइंट्स आप लोग लिख रहे हैं? नंबर वन, नंबर वन हिसाब से आंसर दीजिए सब लोग। नंबर वन पे क्या पॉइंट रखना चाह रहे हैं आप लोग? फिर मैं आंसर दिखाता हूं आपको। नंबर टू पे, शाबाश, फाइनेंशियल इंक्लूजन फर्स्ट, गुड, शाबाश बेटा। आशीष यादव, गुड बेटा, economic empowerment good. Sumit, education and awareness, शाबाश बेटा, वंडरफुल, सब लोग ट्राई करो।
हम्म, कीर्ति ने लिखा empowerment, good. Education, finance, good good, शाबाश। और वेरी गुड। अवेयरनेस भारती ने लिखा है। And Anupriya decision making power, good, शाबाश। और स्किल, गुड, वेरी, बहुत बढ़िया। डिजिटल इंक्लूजन, शाबाश, क्लास अच्छा कर रही है, good good class, very good, wonderful, very good. Sahil, Mushir, हम्म, शिक्षा, गुड, बहुत बढ़िया। चलिए अब हम देखते हैं कि हम इसका आंसर एक्चुअली में क्या होना चाहिए। तो इसका आंसर होना चाहिए कि what do you mean by महिला सशक्तिकरण पर, ठीक है। तो इसमें महिला सशक्तिकरण से तात्पर्य महिलाओं की सामाजिक, सोशल, इकोनॉमिकल यानी आर्थिक और राजनीतिक यानी जो है पॉलिटिकल शक्ति को बढ़ाने की प्रक्रिया से है, ठीक है। तो पॉलिटिक्स पावर देता है और इकोनॉमी उस पावर को एक्सरसाइज करने का तरीका देता है। तो महिला सशक्तिकरण क्या, what is the meaning of women empowerment, यानी कि उनकी जो social, economical and political power को बढ़ाना। महिलाओं को सशक्त बनाने में उन्हें शिक्षा, स्वास्थ्य देखभाल और आर्थिक अवसरों तक पहुँच, यानी कि रीच टू द इकोनॉमिक जो है अपॉर्चुनिटीज, यानी उनको भी नौकरी का अवसर दिया जाए, वो भी जॉब कर सकें। सिर्फ लैंगिक भेदभाव यानी कि जेंडर इनइक्वलिटी की वजह से उनसे उनके मौके ना छीने जाएँ। लड़की है तो खेलने नहीं जाएगी, ठीक है, शादी ब्याह कर दो, ये नहीं होना चाहिए। Health and education basic primary segment है। वुमेन हाइजीन का हमें बहुत ध्यान, बहुत टैबूज है हमारी सोसाइटी में, ठीक है। तो बहुत टैबूज की वजह से हमारी महिलाओं को जो है अनहाइजीनिक कंडीशन का शिकार होना पड़ता है, और ये टैबूज इतने खतरनाक हैं कि वो आप खुलकर उसके बारे में बात नहीं कर सकते, हाँ शर्म का विषय है, ये सारी चीजें, और इसीलिए उनको बहुत दयनीय स्थिति में अपना जीवन जो है निकालना पड़ता है। तो ये टैबूज से हमें लड़ना पड़ेगा, हमें बात करनी पड़ेगी इसके बारे में। ये महिलाओं को अपने प्रजनन स्वास्थ्य के बारे में निर्णय सहित अपने स्वयं के बारे में सूचित निर्णय लेने की अनुमति, जैसा मैंने बताया था डिसीजन मेकिंग, तो बच्चे पैदा करने हैं नहीं करने हैं, उनका अपने प्रजनन स्वास्थ्य के उनके ऊपर क्या फर्क पड़ेगा, उन्हें ये करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, साथ ही साथ अपने स्वयं के बारे में डिसीजन लेना। तो मैंने बताया था ना कि आपने पावर दे दी, लेकिन अगर वो अपने पावर के लिए अगर अवेयर ही नहीं है, सोच ही नहीं रही अपने बारे में, बोले वो भैया हमारी सास जाने, हमारे पति जाने, हमें बताया गया जहाँ वो हमें बिठा देंगे वहाँ बैठेंगे। आपने कई ऐसे महिलाओं से मिले होंगे, ठीक है। तो उस कंडीशन में जब तक वो अवेयर नहीं होगी तब तक वो इंपावर नहीं होगी।
ठीक है, ये अवेयरनेस बहुत जरूरी है, वो कौन है, राइट, बहुत गहरी बात है ये। तो अब किस तरह से प्रभावशाली होगा, जनसंख्या वृद्धि को नियंत्रित करने में महिला सशक्तिकरण किस प्रकार प्रभावी होगा? पहला, आर्थिक रूप से सशक्त महिला अपने और अपने परिवार के लिए बेहतर निर्णय ले सकती। ऑब्वियस ही बात है भाई, पति ने कहा हम तुम्हें कमाई का पैसा नहीं देंगे, जब बोले भग यहाँ से, मैं खुद ही कमा लेती हूँ, तुम्हारे से ज्यादा कमा लेती हूँ, भग यहाँ से, भग, हम अपना बच्चा पाल लेंगे। ठीक है, तो हालांकि अगर हम दूसरे एंगल से देखें तो इससे पारिवारिक क्या होगा, परिवार टूटने का खतरा, लेकिन वो महिला किसी के अत्याचार नहीं सहेगी। पता चला पति जो है आ रहा है शराब पी के पीट रहा है, नहीं, बोले पति पत्नी दोनों बराबर। और आप शहरों में देखिए तो अगर आप शहरों में देखेंगे तो पत्नी भी कमा रही, पति भी कमा रहा। पहले था कि भाई पति कमा के आ रहा है, पत्नी भी कमा रही है, तो लेकिन खाना पत्नी ही बनाएगी, बर्तन पत्नी धोएगी। लेकिन आज अगर मेट्रोपॉलिटन्स में देखेंगे जो जनरेशन जेड आ रही है वो क्या काम कर रही है, वो साथ साथ बर्तन धो रहे हैं, साथ साथ चीजें करें, बराबर की भागीदारी हो रही है। तो ये टैबूज टूट रहे हैं। ये स्पष्ट है कि अब जब महिलाओं को अपने स्वयं के जीवन को बेहतर बनाने के लिए सशक्त किया जाता है तो जनसंख्या वृद्धि कम हो जाती है। क्यों? क्योंकि वो वर्क फोर्स में बने रहना चाहती है। देखो अगर मैं सीधे सीधे ये लिखा था जो इसका स्टैंडर्ड आंसर है तो आधे से ज्यादा बच्चे समझ ही नहीं पाते, लेकिन अब जिस हिसाब से मैंने इसको समझाया अब तुम अपने आप समझ गए होगे कि वो महिला अपने आप को जीडीपी का पार्ट बनाए रखना चाहती है, वो लेबर फोर्स का पार्ट बने रहना चाहती है, ठीक है, महत्वाकांक्षी है। तो उस कंडीशन में क्या करेगी, अपने जीवन के लिए बेहतर निर्णय ले सकती है। शिक्षा महिलाओं लड़कियों को अपने जीवन की योजना बनाने के लिए सशक्त बनाती है, ठीक है, तो यानी वो सोच समझ सकती हैं। शिक्षित महिलाएं अपने प्रजनन स्वास्थ्य विकल्पों को समझते हुए छोटे परिवार को अपनाती हैं। और सिर्फ शिक्षा नहीं, साथ ही साथ स्किल, स्किल भी वेरी इंपॉर्टेंट, स्किल कि किस तरह की स्किल है आपके पास, तो दैट्स आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। तो स्किल का मतलब है भले चाहे वो किसी डिग्री कॉलेज में नहीं गई हो, but they are skill, they are they are earning their own money and they have lot of opportunity. मान लो स्किल भी है लेकिन आपकी अर्थव्यवस्था जो है वो क्या कर रही है, उसको अपॉर्चुनिटी नहीं दे रही है, तो यहां वो चीजें नहीं होनी चाहिए। अगला, जब महिलाओं की सामाजिक स्थिति अच्छी होगी, यानी सोशल, जो हमने कहा था सबसे पहला टारगेट क्या है हमारा, जो मेन टारगेट है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का वो है सोशल इंक्लूजन को हासिल करना। लेकिन सोशल इंक्लूजन बिना फाइनेंशियल इंक्लूजन के नहीं मिलेगा, और फाइनेंशियल इंक्लूजन बिना आज की डेट में डिजिटल इंक्लूजन के नहीं मिलेगा। तो जब इनकी सामाजिक स्थिति, यानी जब ये इंक्लूड हो जाएंगे, इंक्लूड मतलब जो सबके लिए वो इनके लिए भी है, ठीक है। अब जैसे मैं बहुत सी बच्चियों को जानता हूं, मैसेज आता है कि सर मैं IAS की तैयारी करना चाहती हूं, दो तीन महीने वो कर भी रही हैं, सर वो पापा कह रहे हैं कि एक अच्छा लड़का आया हुआ है, हाथ से निकल जाएगा, शादी कर लो। बहुत से बच्चियों को मैं जानता हूं, ठीक है। तो अब वो दबाव में या तो पहले कुछ लड़ाई वड़ाई करती हैं, फिर पिताजी भी बरगलाते, देखो भाई मैं, मुझे कुछ हो जाएगा, कुछ ऐसा हो जाएगा, तो अपना जो मेलो ड्रामा चलता है परिवार में, ठीक है, तो निपट लो यहां से, जाओ तुम यहां से, या जाके पति पढ़ाएगा तुम उसके साथ पढ़ना। अब पति का माइंडसेट कुछ और है, तो इस कंडीशन में क्या होगा? सामाजिक स्थिति अगर अच्छी होगी तो जनसंख्या वृद्धि धीमी होती है और सभी के जीवन की गुणवत्ता में सुधार होता है। यदि समाज एक महिला के अवसरों को सीमित करता है तो संसाधन विहीन माता पिता अपनी बेटी के भविष्य में निवेश नहीं करेंगे। ठीक है, उसके पास कम उम्र में शादी करने और बच्चे जन्म के अलावा कोई विकल्प नहीं होगा। क्यों? क्योंकि समाज एसेट देखता है। अगर आप अच्छे से कमाई कर रही है, लड़की अपने अच्छे डिपेंड है, तो वो कह रही मुझे किसी की जरूरत नहीं है, वो अपने माता पिता के लिए एसेट है, अपने डिसीजन खुद ले रही है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। महिला सशक्तिकरण महिलाओं के ये मौलिक अधिकार का प्रयोग करने की अनुमति देता है कि वह कितने बच्चे कब और किसके साथ चुन सकते हैं, तो ये सारे डिसीजन वो ले रही है। तो मैंने पहले बताया था सशक्तिकरण बेसिकली होता है निर्णय लेने की क्षमता, और वही बात यहां कही गई है, लेकिन उसको मैंने बहुत आसान शब्दों में आपको समझा दिया। तो निष्कर्ष क्या लिखेंगे, कंक्लूजन क्या होगा? वर्तमान में भारत की जनसंख्या चीन के बाद अब तो खैर पहले नंबर पर आ गई है, दूसरे स्थान पर है, लेकिन माना जा रहा है कि कुछ समय में ऑफिशियल रिपोर्ट आएगी, इंडिया नंबर वन पे आ जाएगा। ठीक है, 2050 तक 170 करोड़ पहुंचने का अनुमान है। इतने लोगों को आप खिलाओगे कहां? तो जनसंख्या नियंत्रण केवल सरकार के बस का नहीं है। अगर सरकार महिलाओं को सशक्त कर दे तो हर परिवार जनसंख्या नियंत्रण की तरफ अपने आप बढ़ जाएगा। टीएफआर गवर्नमेंट को जो है वो क्या हो जाएगी, मिल जाएगी। तो जनसंख्या वृद्धि दर को नियंत्रित करने के लिए महिला सशक्तिकरण एवं प्रजनन स्वास्थ्य अधिकार, शिक्षा और गुणवत्तापूर्ण परिवार नियोजन सेवाओं तक पहुंच अनिवार्य है। जैसे बहुत सी चीजें हैं हमारे यहाँ जो परिवार नियोजन के तरीके हैं उनमें भी लेके बहुत टैबू है। ठीक है, पुरुष ही केवल जो है वो उसको यूज करता है या पुरुष ही केवल जो है वो उसको समझता है, महिलाओं को इनसे दूर रखा जाता है। ये शर्म का विषय होती है। आबादी एक सौ सत्तर करोड़ पहुंच रही है और हर घर में शर्म जो है वो गले तक डूबी हुई है। तो आंख बंद करके हम जनसंख्या बढ़ा रहे हैं। ठीक है, ये हमारी स्थिति हो गई है। जनसंख्या पूरी दुनिया को दिख रही है हमारी, ठीक है, लेकिन उसके विषय में बात करने को हम तैयार नहीं है। ये हमारी सबसे बड़ी समस्या है। तो हम लोग जो हैं वो पिजन इफेक्ट के साथ हैं, कबूतर, जब बिल्ली आती है तो कबूतर आंख बंद कर लेता है। तो हमारी तरफ मुसीबत आ रही, जनसंख्या बढ़ती जा रही, संसाधन खत्म होते जा रहे हैं, कहां से मकान दोगे? मकान दे दोगे तो खेत कहां चले जाएंगे, और खेत नहीं होंगे तो अन्न कहां से दोगे, अन्न नहीं दोगे तो सब भुखमरी का शिकार हो जाएंगे, फिर हंगर इंडेक्स में हम नीचे बैठे होंगे। तो मुसीबत तो बहुत ज्यादा है। गाड़ी खरीद लोगे, सड़क कहां से लेकर आओगे, सड़क बनाने के लिए खेत का अधिग्रहण करोगे, फिर खेत मारे जाएंगे, जंगल काटोगे तो जानवर कहां चले जाएंगे, फिर जानवरों के संरक्षण के लिए एक योजना चलाओगे। तो बहुत मुश्किल है। ये जो पॉपुलेशन है वो हमारी बहुत सी समस्याओं का जड़ है। तो ये इसका आंसर रहा। कितने लोग अब इसको लिख सकते हैं कॉन्फिडेंटली, राइट? तो अब क्या करना है, जो लोग जुड़ना चाहते हो आईएएस एकेडमी के साथ जुड़ जाओ, बढ़िया से मजे से पढ़ाई करो। और संकल्प जो कॉन्सेप्टर बैच है बहुत ही इंपॉर्टेंट बैच है, पांच हजार रुपए महीने में चल रहा है अभी। तो दो साल की पढ़ाई होगी जो अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट है उनके लिए, राइट। और एक साल की फीस में ये आप इसके साथ जुड़ सकते हैं, एनसीईआरटी के साथ जुड़ सकते हैं। और गुरुकुल बैच मैंने आपको बताया भी कि दस मई से शुरू हो रहा है नोएडा में, और देश का सबसे यूनिक बैच है जहां टीचिंग, मेंटरशिप, लाइब्रेरी और एक बहुत सख्त डिसिप्लिन आपके साथ यहां जुड़ने जा रहा है, राइट। तो आप लोग गुरुकुल के साथ भी जुड़ सकते हैं।
साफ सुथरी जगह पे, और बहुत ही डेडिकेटेड और बहुत डेलिकेट प्रोग्राम है जो वाकई में आपकी पर्सनालिटी डेवलपमेंट के लिए बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, राइट दोस्तों। तो आज भी मैं 10 बच्चों की काउंसलिंग करने जा रहा हूं। अगर आप भी मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं गुरुकुल प्रोग्राम में तो आप भी उस काउंसलिंग का हिस्सा बन सकते हैं। तो पहले काउंसलर के साथ आपकी काउंसलिंग होगी, उसके बाद मैं आपकी काउंसलिंग करूंगा। और जितने भी बच्चे जुड़े हैं वो ध्यान रखें कि 4 दिन और बचे हुए हैं, right. There are 4 more days to take admission in optional at this fees 7,999। और ऑफिशियली ये देश के सबसे सस्ता जो है वो सेगमेंट है जिसमें सुमित सर, अभी आपने देखा कल शाम को 4 बजे क्लास हुई है, आज शाम को 4 बजे फिर इसी यूट्यूब चैनल पे सुमित सर की पॉलिटी की क्लास है, that is very important, right. और दूसरा जो सेगमेंट है ज्योग्राफी ऑप्शनल, पीवी सर आप जानते हैं मैपिंग गुरु के नाम से जाने जाते हैं, सोशियोलॉजी ऑप्शनल अंकुर सर के साथ चल रहा है, तो 5 डेज का आपका टाइम है। हिंदी ऑप्शनल का भी बैच है, रिकॉर्डेड क्लासेस हैं, सेमी लाइव है, तो हिंदी ऑप्शनल की भी क्लासेस उपलब्ध है, आप लोग उसके साथ भी जुड़ सकते हैं, राइट। एस के मिश्रा सर जो निबंध की पुस्तक के लेखक हैं, बीबीसी में पत्रकार रहे हैं, उनके साथ आप जो है जुड़कर ये क्लास कर सकते हैं। मजा आया? मुझे बताइए फीडबैक कैसा रहा जो हम लोग क्लासेस कर रहे हैं, वो कैसी आपको लगी? क्योंकि चैनल को आप सब्सक्राइब करेंगे तभी मजा आएगा। और जो मैं करंट के कॉन्सेप्ट डेवलप कर रहा हूं वो कितने कॉन्सेप्ट डेवलप हो रहे हैं, लेकिन अगर आप Practice नहीं करेंगे तो मेरी सारी मेहनत बेकार हो जाएगी। और आपको जाना है OJAANK टेस्ट Practice पे, जैसे इन बच्चों ने लिखा। अब यही क्वेश्चन आज आपको करना है। भारतीय अर्थव्यवस्था के सामने आने वाली चुनौतियों का वर्णन करना, समझाएं कि महिलाओं की भूमिका इस अर्थव्यवस्था में कैसे योगदान दे सकती है। यह क्वेश्चन आज आपको करना है। सिर्फ 6 बच्चों ने दिया है और इस क्लास को लगभग 9 से 10 हजार बच्चे 24 घंटे के अंदर देख लेंगे, लेकिन उसमें से 6 आंसर अब मैं नहीं चाहता हूं। समिता मैम क्लास असाइनमेंट में आप जाएंगे, OJAANK टेस्ट Practice पे आपको लिखना है। कोशिश करिए, कल मैं इसको कम से कम 100 के ऊपर देखना चाहता हूं, यह आपकी जिम्मेदारी, नहीं तो मैं ये बैच बंद कर दूंगा, क्योंकि फायदा कुछ नहीं है कि मैं बहुत क्वालिटी के साथ पढ़ा रहा हूं। मैं चाहता तो वो आंसर आपके सामने यस नो यस नो बोल के निकल जाता, ऐसे ही होता है। लेकिन इतनी डेप्थ में चीजें डिस्कस हो रही हैं कि आपको मजा आ रहा होगा, और मैं चाहता हूं कि आप लोग धीरे धीरे इसके साथ जुड़ें, राइट, और अच्छे से पढ़ाई करें। रेडी? तो आंसर लिखिए, और ये सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसका कोई पेमेंट नहीं करनी है। आप सशक्त बने और आगे बढ़ें। क्लियर है दोस्तों? तो चलिए, हफ्ते में 4 दिन हमारी ये क्लास है। कल मैं स्ट्रेटजी क्लास के साथ आऊंगा, जो नए बच्चे हैं कैसे IAS की तैयारी करें। तो मंडे टू थर्सडे हमारी ये क्लासें रहा करेंगी 4 दिन। अब आपको क्या काम करना है, इसकी Practice करनी है। मैंने जितने भी कॉन्सेप्ट पढ़ाए, कौन कौन से कॉन्सेप्ट बताए मुझे समझाओ। हमने देश काल का कॉन्सेप्ट समझा, राष्ट्रवाद का कॉन्सेप्ट समझा, हमने जो है समझा कि हमारे देश की डाइवर्सिटी क्या है, हमारे देश की विविधता क्या है, और किस तरह से वेस्टर्न सिविलाइजेशन ने हमारे ऊपर एक तरह से वैचारिक आक्रमण किया और हम जो है अपनी परंपराओं, अपनी चीजों को भूल गए।
वैश्वीकरण को हमने समझा, हमने भारत की पोजीशन को समझा, भारत की ताकत को समझा। वैश्वीकरण निगेटिव नहीं है, सवाल यह कि कौन किस पोजीशन पर हमने समझा, महिलाओं की भूमिका को समझा, जीडीपी कंट्रीब्यूशन को समझा, लैंगिक समानता को समझा और गिग इकोनॉमी को समझा। आज हमने जो है एक और नई चीज समझी कि पॉपुलेशन और महिलाओं का क्या संबंध है। हमने इतने कॉन्सेप्ट पढ़े। अब आपको क्या करना है, ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन ओटीपी में ढूंढकर आपको अटेम्प्ट करने हैं। अगर आप नहीं करते हैं तो मेरी मेहनत का आप जो है वो सत्यानाश कर देंगे और मुझे फिर ये क्लासेस आगे चलकर बंद करनी पड़ सकती हैं। और निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ अपने दोस्तों को ये क्लास शेयर करें। जब ओपन है तो सब तक पहुंचाइए। मैं आप तक पहुंचा, दस हजार लोगों तक मैं पहुंचा, अगले दस हजार लोगों तक पहुंचाने की जिम्मेदारी आप लेंगे। लेंगे या नहीं लेंगे मुझे बताइए। जो ओजांकियन है वो परिवार की तरह रहते हैं, फैमिली की तरह रहते हैं। तो कितने लोगों को आप शेयर करेंगे मुझे आप संख्या बताइए कि ये क्लास उन तक पहुंचनी चाहिए ताकि वो भी सही तरीके से Answer Writing कर सके, समझ सके कि Answer Writing का क्या इंपॉर्टेंस है। और जो बच्चे अभी अखबार नहीं पढ़ते हैं वो प्लीज चाहें तो आप दीपक सर के साथ जुड़कर एक सौ निन्यानवे रुपए महीने में आप द हिंदू की क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं, लेकिन बिना न्यूज़पेपर के इस UPSC में आपके लिए कोई जगह नहीं है, ये बात याद रखिएगा। क्लियर है दोस्तों? तो शेयर करेंगे इस क्लास को ज्यादा से ज्यादा, राइट? और ओटीपी पे जाके ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन करेंगे। तो जुड़ जाइए। अब ऑप्शनल के लिए अब चार दिन और बचे हुए हैं, तो इसका हिस्सा बनिए सोलह तारीख तक। और कितने लोगों ने पीवी सर की डेमो क्लास ऑप्शनल की देख ली? आज फिर पीवी सर की क्लास हुई है इसी ऐप पे, प्लीज देखिए। और शाम को चार बजे मिलता हूं, शाम को चार बजे जो है वो सर आ रहे हैं पॉलिटी के बिल्कुल नए टॉपिक्स लेकर, इस साल के ब्रेन स्टॉर्मिंग टॉपिक्स जो आपको बहुत परेशान, चाहे वो राइट टू प्राइवेसी हो, एनजेएसी हो, जिस पर आप सोचते हैं कि सुप्रीम कोर्ट क्या सोच रहा है। तो शाम को चार बजे मिलते हैं और फिर शाम को छह बजे मिलते हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की सीरीज में, यानी हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे और प्रीलिम्स के क्वेश्चन कैसे किए जाते हैं, क्या-क्या क्वेश्चन आ रहे हैं, शाम को छह बजे सभी लोग मिलते हैं, right. Thank you so much.